Hello friends, welcome back to my channel. आज हम करेंगे एनसीईआरटी सॉल्यूशन क्लास नाइन्थ का पाठ बारह, kaidi aur Kokila क्षितिज भाग एक, हिंदी के प्रश्न उत्तर। तो फ्रेंड्स, ये आपके पृष्ठ संख्या 110 पे है बुक में। तो हमारा पहला प्रश्न है, कोयल की कूक सुनकर कवि की क्या प्रायिकता थी, प्रतिक्रिया थी? उत्तर है, कोयल की कूक सुनकर यानी कोयल की आवाज़ को सुनकर कवि को ऐसा लगता है जैसे कोई कोयल उसके लिए संदेशा लेकर आई है, यानी कोई चिट्ठी लेकर आई है। संदेश महत्वपूर्ण तो नहीं, संदेश महत्वपूर्ण है नहीं तो कोयल होने का, होने तक का इंतजार करती। अगला प्रश्न है, कवि ने कोकिल के बोलने के लिए किन, कोकिल, कोकिल यानी कोयल, कोकिल के बोलने के किन कारणों की संभावना बताई? उत्तर है, कवि ने कोयल के बोलने की निम्न संभावनाएँ बताई हैं। पहली संभावना है, कोकिला कोई संदेशा पहुंचाना चाहती है। कोकिला यानी कोई वो नहीं है इंसान, कोकिला है वो जो कोयल है, कोकिला उसे कह रहे हैं कोकिला। और दूसरी जो संभावना है वो है, उसने दावानल की लपेट देख ली है, लपटें देख ली हैं। तीसरा है, समस्या अत्यंत गंभीर है, यानी बहुत ही गंभीर है, बहुत ही मुश्किल है, इसलिए वह सुबह होने की प्रतीक्षा नहीं कर पाती। इसलिए वह सोचती है कि मैं अभी संदेशा लेकर चली जाऊं, मुझसे सुबह का इंतज़ार नहीं होता। चौथी जो है हमारी संभावना वो है कार क्रांतिकारियों, क्रांतिकारियों मन में, जो हमारे क्रांतिकारी थे उनके मन में देश प्रेम की भावना को और मजबूत करने आई है। वो क्रांतिकारियों के मन में देश प्रेम की भावना, यानी जो क्रांतिकारी होते हैं उनके मन में देश की भावना उत्पन्न, प्रेम की भावना उत्पन्न करने आई है। हमारा अगला क्वेश्चन है तीसरा, किस शासन की तुलना तुम के, तम के प्रभाव से की गई है और क्यों? आंसर है, अंग्रेजों के शासन की तुलना तम के प्रभाव से की गई है। यानी किस शासन, किस शासन की तुलना की गई है? अंग्रेजों के शासन की तुलना तम के प्रभाव से की गई है, क्योंकि अंग्रेज सरकार की कार्य प्रणाली अंधकार की तरह काली है। यानी जो अंग्रेज है, ब्रिटिश है, उनके सरकार की प्रणाली है काम करने की, जो वो अंधकार की तरह काली है, यानी अंधेरे की तरह काली है। यहाँ अंधकार का मतलब अन्याय, अन्याय से है। अन्याय यानी फ्रेंड्स आपके जैसे किसी के साथ अन्याय होता है उसे न्याय दिलाया जाता है, अन्याय होता है उसके साथ तब तो अंग्रेज शासन प्रणाली अन्यायपूर्ण थी, यानी वो अन्यायपूर्ण थी, वो सबके साथ अन्याय करती थी। हमारा फोर्थ क्वेश्चन है, कविता के आधार पर पराधीन भारत की जेलों में दी जाने वाली यंत्र, यंत्रणाओं का वर्णन कीजिए। आंसर है, कविता के आधार पर हम यह कह सकते हैं कि तत्कालीन समाज में अंग्रेज़ों द्वारा भारतीय कैदियों को तरह तरह की यातनाएँ दी जाती थी। कैदियों से पशुओं की तरह काम करवाया जाता था, यानी जो हमारे ब्रिटिश थे, अंग्रेज़ थे, वो हमसे हिंदुओं से जब उन्होंने दे, जब हमारा देश गुलाम बन गया था उनका, तब वो कैदी थे जो उन्होंने जिनको कैदी बना रखा था, वो उनसे पशुओं की तरह काम करवाया करते थे। उन्हें अंधेरी कोठरियों में कैदियों को जंजीरों से बाँध कर रखा जाता था, यानी हमें जो हम जब गुलाम थे तो उन्हें कोठरियों में, कमरों में कैदियों को जंजीरों से बाँध कर रखा जाता था। कोठरियों, कोठरियाँ भी बहुत छोटी थी, यानी कोठरियों का मतलब है कमरा कमरा, कमरे भी बहुत छोटे होते थे और खाने को भी कम दिया जाता था, यानी खाना भी उन्हें कम दिया जाता था। हमारा फिफ्थ क्वेश्चन है, भाव स्पष्ट करना है फ्रेंड्स में। हमारा जो पहला ये है, वो है फ़र्स्ट पार्ट, मृदुल वैभव की रखवाली सी कोकिला बोलो तो, यानी कोकिल, कोकिला है, कोकिल का मतलब है इसमें कोयल से। आंसर है फ़र्स्ट पार्ट का, मृदुल वैभव की रखवाली से यहाँ कवि का तात्पर्य यानी कवि का मतलब कोयल की मीठी तथा कोमल आवाज़ से है। उसकी आवाज़ में मिठास होने के बाद भी जब वह वेदनापूर्ण आवाज़ में चीख उठती है तो कवि उसकी वेदना का कारण पूछता है, यानी ये चीख क्यों रही है, कवि उसका कारण पूछता है। सेकंड पार्ट है फ्रेंड्स, खै हूँ मोट खींचता लगा पेट पर जुआ, खाली करता हूँ ब्रिटिश अकड़ का कुआँ। इसका आंसर है सेकंड पार्ट का, अंग्रेजी सरकार कवि से पशुओं के समान परिश्रम करवाते हैं। कवि के पेट पर जुआ बांधकर जुआ बांधकर कुएँ से पानी निकाला जाता है, परंतु इससे भी वे दुखी नहीं होते और अंग्रेजी सरकार के षड्यंत्र को विफल कर उनकी अकड़ को समाप्त कर देना चाहते हैं। सिक्स्थ क्वेश्चन है फ्रेंड्स हमारा, अर्धरात्रि में कोयल की चीख से कवि को क्या अंदेशा होते हैं? कवि को क्या अंदेशा होते हैं? आंसर है, अर्धरात्रि में कोयल के चीखने से कवि को अनेकों अंदेशे होते हैं, जैसे शायद कोयल पागल तो नहीं हो गई है, यानी जो कवि है वो जब कोयल रात को आधी रात को चीखती है तो जो कवि है वो सोचता है कि यह पागल तो नहीं हो गई है, या शायद वह किसी कष्ट में है या कोई संदेश लेकर आई है, या तो वह किसी कष्ट में है यानी उसे कोई चोट लग गई है, या तो वह किसी कष्ट में है और या फिर किसी के लिए कोई संदेश लेकर आई है, या यह भी हो सकता है कि वह क्रांतिकारियों के दुख से द्रवित होकर चीख रही हो।
अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स सेवन, कवि को कोयल से ईर्ष्या क्यों हो रही है? जो कवि है जिसने ये लेसन लिखा है माखनलाल माखनलाल चतुर्वेदी, तो उन्हें इससे ईर्ष्या क्यों हो रही है? आंसर है, कोयल की स्वतंत्रता से कवि को ईर्ष्या हो रही है। वह आकाश में स्वतंत्र स्वतंत्रता से उड़ान भर रही है और के कवि जेल की काल कोठरी में बंद है, यानी काली कोठरी में जो जेल है उसमें काली कोठरी में काले कमरे में बंद है। कोयल गाकर अपने आनंद को प्रकट करती है, यानी कुछ गाकर कुछ बजाकर वो अपना आनंद यानी अपना जो उसका सुख है उसे प्रकट कर रही है। पर कवि के लिए तो रोना भी एक बड़ा गुनाह है जिसके लिए उसे दंड भी मिल सकता है। यानी जो कवि है उसके लिए ना रोना भी बहुत ही बड़ा गुनाह है। एट्थ क्वेश्चन है, कवि के स्मृति पटल पर कोयल के गीतों की कौन सी मधुर स्मृतियाँ अंकित हैं जिन्हें अब वह नष्ट करने पर तुली है? आंसर है, कवि के स्मृति पटल पर कोयल के गीतों की कुछ मधुर स्मृतियाँ अंकित हैं। कोयल हरी डाली पर बैठकर अपनी मधुर वैभवशाली आवाज़ से संपूर्ण सृष्टि को अलंकृत करती है। उसके मधुर गीतों से उसकी खुशी झलकती है। वह स्वतंत्रता पूर्वक अपना गीत गाती है, सुनाती है, परंतु अब वह अपनी इन विशेषताओं को नष्ट करने पर तुली है। यानी जो वो गाती है उसकी बहुत ही अच्छी आवाज़ है, मीठी आवाज़ है, तो वह उनको नष्ट करने पर तुली हुई है, यानी ख़त्म करने पर तुली हुई है। वह बावली सी प्रतीत हो रही है। बावली यानी यहाँ पर बावली का मतलब है पागल सी प्रतीत हो रही है। आंसर क्वेश्चन नौ है, हथकड़ियों को गहना क्यों कहा गया है? यानी जो हथकड़ियाँ हैं उन्हें गहना क्यों कहा गया है? कवि ने हथकड़ियाँ गलत काम कर नहीं पहनी थी, यानी उसने कोई गलत काम करके हथकड़ियाँ नहीं पहनी थी। उन्हें स्वतंत्रता संग्राम में भाग लेने के कारण अंग्रेज सरकार ने हथकड़ियाँ पहनाई, यानी ब्रिटिश शासन था जो अंग्रेज सरकार थी उन्होंने ये हथकड़ियाँ कवि को पहनाई थी, जो उनके लिए यह गौरव की बात है, यानी उसके लिए वह गौरव की बात है, उन्होंने कोई जुर्म नहीं किया था, इसलिए हथकड़ियों को गहना कहा गया है। क्वेश्चन दस है, कली तू ए आली, इन पंक्तियों में काली शब्द की आवृत्ति से उत्पन्न चमत्कार का विवेचन कीजिए। आंसर है, इन कविता की पंक्तियों में कवि ने नौ बार काली शब्द का प्रयोग किया है। यानी जो कविता है पूरी उसमें आप उसे गिन कर देखना कि वो नौ है। नौ बार काली शब्द का प्रयोग किया गया है। शब्द तो एक ही है, परंतु भिन्न भिन्न अर्थों में इसका प्रयोग किया गया है। कहीं पर यह शब्द अंग्रेज़ सरकार के काले शासन को संबोधित कर रहा है तो कहीं वातावरण की कालिमा को और निराशा के उजागर को यानी निराशा के उजागर को उसमें प्रयोग हो रहा है ये। अगला है हमारा ग्यारहवा क्वेश्चन, काव्य सौंदर्य स्पष्ट कीजिए। काव्य सौंदर्य स्पष्ट करना है हमें। फ़र्स्ट पार्ट है, किस दानावल की ज्वालाएँ हैं दिखी? आंसर है, यहाँ कवि कोयल की वेदनापूर्ण आवाज़ पर अपनी आशंका आशंका यानी कोई प्रश्न व्यक्त कर रहा है अपना, कोई प्रश्न व्यक्त कर रहा है। अपनी प्रश्नात्मक शैली से कवि कोयल के कष्ट का अनुभव लगा रहा है। कवि ने विबम, बिंबात्मक शैली का प्रयोग किया है। बिंबात्मक शैली होती है तो उसने उसका प्रयोग किया है। भाषा में सहजता और सरलता है। यानी फ्रेंड्स आपको ये जो विशेषताएँ हैं वो लिखनी होती है, प्रसंग और सरलार्थ लिखना होता है आपको। तो खैर जो हमारा सेकंड पार्ट है वो है, तेरे गीत कहावे वाह, रोना भी है मुझे गुनाह, देख विषमता तेरी, मेरी बजा रही तिस पर रणभेरी। आंसर है, प्रस्तुत काव्य पंक्तियाँ, पंक्तियों में कवि ने अपने अपने और कोयल के जीवन की विषमताओं की ओर संकेत किया है, यानी इशारा किया है। कवि ने यह यह तुकबंदी का प्रयोग किया है, अपनी अपनी तथा कोयल के जीवन की तुलना की है तथा सरल भाषा का प्रयोग किया है, यानी सरल भाषा का प्रयोग हो रहा है यहाँ पर। बारहवां क्वेश्चन है, कवि जेल के आसपास अन्य पक्षियों को का चहकना भी सुनता होगा, लेकिन उसने कोकिला की ही बात क्यों ही की है? तो आंसर है, यहाँ कोकिला यहाँ कोकिला भारत माता का प्रतीक है। कोकिला फ्रेंड्स है कोयल, कोयल भारत माता का प्रतीक है। कोकिला रात के समय नहीं बोलती, यानी वह रात का नहीं बोलती, दिन में बोलती है। उसकी आवाज़ से कवि को वेदना की अनुभूति होती है, अतः रात को इसका इस प्रकार से करुण स्वर में गाना गाना आने वाले से किसी संकट का प्रतीक होता है, यानी ऐसा लगता है कि कोई संकट आ रहा है। Kokila की आवाज़ अन्य पक्षियों से अधिक मधुर तथा भिन्न है, यानी अधिक मीठी, मधुर है और सबसे अलग भी है। इसलिए कवि ने Kokila की ही बात कही है और अन्य किसी पक्षी की नहीं। क्वेश्चन तेरह है, आपके विचार से स्वतंत्रता सेनानियों और अपराधियों के साथ साथ एक सा व्यवहार क्यों किया जाता होगा? आंसर है, अंग्रेज सरकार के लिए स्वतंत्रता सेनानी और अपराधी एक जैसे थे। यानी जो अपराधी होते थे अंग्रेज सरकार के लिए वो भी एक जैसे होते थे और जो स्वतंत्रता सेनानी होते थे वो भी एक जैसे होते थे। दोनों उनकी व्यवस्था, जो दोनों थे उनकी व्यवस्था दोनों है, स्वतंत्रता सेनानी और अपराधी, दोनों उनकी व्यवस्था से, व्यवस्था में खल डाल, डालने काम करते थे। सरकार के लिए दोनों ही दोषी थे, यानी जो अंग्रेज सरकार थी उनके लिए दोनों ही अपराधी थे। सरकार क्रांतिकारियों की आज़ादी की मांग को दबाना चाहती थी। स्वतंत्रता सेनानियों के मनोबल को तोड़ने के लिए तथा भारत पर अपनी सत्ता कायम रखने के लिए वे दोनों साथ समान, वे दोनों के साथ समान समान व्यवहार करते थे, यानी एक जैसा व्यवहार करते थे। तो फ्रेंड्स, हमारा ये चैप्टर यहीं पर ख़त्म होता है। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें और फ्रेंड्स नोटिफिकेशन बेल दबाना ना भूलें, जिससे जो भी वीडियो हम अपलोड करें वो सबसे पहले आपके पास पहुंचे।